Aamir Khan की बेटी यारा खान अपने long time boyfriend Nupur Shikhare के साथ शादी के बंधन में बन चुकी है। वहीं उनकी शादी जो कि बांद्रा, मुंबई में कंप्लीट हुई थी, अब शादी के जो भी रिसेप्शन है, जो भी फ़ंक्शंस है, वो Udaipur में किए जाएँगे। इसी अब सभी गेस्ट मुंबई से Udaipur के लिए निकल पड़े हैं। आप देख सकते हैं कि Aamir Khan की एक्स वाइफ भी इसमें शामिल है। उनके दोनों एक्स वाइफ, उनके तीनों बच्चे सभी शादी में बहुत इंजॉय करते हुए नज़र आ रहे हैं। वहीं उनकी बेटी यारा खान भी बहुत खुश है। आप देखिए Aamir Khan किस तरीके से अपने छोटे बेटे को लेकर मुंबई के लिए निकल पड़े हैं। मुंबई एयरपोर्ट पर सभी स्पॉट किए गए हैं। Aamir Khan के घर की ये पहली शादी है तो वो बहुत ही ज़्यादा इंजॉय कर रहे हैं। अपनी बेटी की शादी में वो बहुत खुश है। बता रहे हैं कि मेरी ज़िंदगी में मैं पहली बार इतना खुश हुआ होगा जब मेरी बेटी की शादी हो रही है और मुझे पता है कि मैं उतना ही दुखी होने वाला हूँ जब मेरी बेटी यारा खान मुझे छोड़कर विदा होकर जाएगी, क्योंकि मैं सबसे ज़्यादा अगर प्यार करता हूँ तो वो है मेरी बेटी को। और ये बात हम सभी जानते हैं कि पापा हमेशा बेटियों को ही प्यार करते हैं, तभी तो सभी पापा की परी होते हैं, क्योंकि हम जानते हैं सबसे ज़्यादा लाड और सबसे ज़्यादा प्यार जो है पापा से ही मिलता है। Aamir Khan भले ही डिवोर्स ले चुके हैं, पर वो अपने बच्चों के लिए जो भी फ़र्ज़ है, जो भी अपनी ज़िम्मेदारी है, वो बहुत खूबी निभा रहे हैं। आप देख सकते हैं कि शादी में बिल्कुल सारे बच्चों का ध्यान रखते हुए हर एक फ़ंक्शन में किस तरीके से पार्टिसिपेट कर रहे हैं और किस तरीके से हर एक फ़ंक्शन में इंजॉय करते हुए नज़र आ रहे हैं। इसीलिए उनको Bollywood के मिस्टर परफेक्ट के नाम से जाने जाते हैं।